Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। तो आज हम आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक latest video लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे sajid tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पे बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। तो ये video काफी इंटरेस्टिंग होगी जिसमें ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में। तो इसे अंत तक देखें और channel पे नहीं है तो channel को Subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए latest और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
थोड़ा सा हाल अपना बताना चाहूँगा, खासकर मुझे बड़ी खुशी होती है कई मैं जाता हूँ कई इवेंट्स के ऊपर। इस दफा भी मैं जब गया इस मैच को देखने के लिए, परसों मैं न्यूयॉर्क गया तो आईसीसी के डिनर पे मैं गया, तो उस पर वहां पे तकरीबन 95% भारतीय लोग थे दोस्त, और जिनके साथ मैं गया था वो मेरे साथ भी जसदीप सिंह थे, दोस्त थे भारतीय, जिनके साथ मैं पूरा ग्रुप हम एंजॉय कर रहे थे यहाँ से। तो एक डॉक्टर साहब आए, उन्होंने कहा मैंने आपके साथ तस्वीर बना लूं, मैंने कहा आप बनाए। उन्होंने मुझे बताया कि मैं खुद एक कश्मीरी पंडित हूँ और उन्होंने मुझे अपनी और फैमिली की बड़ी दर्दनाक स्टोरी सुनाई उन्होंने अपनी। तो उसमें देखें आरजू, मैं हमेशा ये कहता हूँ डिसएग्रीमेंट होना, सियासी मजहबी डिसएग्रीमेंट होना अलग बात है, लेकिन हम एक ही लोग हैं। हम अगर मैं देखें तो मैं अपने आप को डिफाइन करता हूँ, हम इंडस वैली, इंडस रिवर के आसपास बस, बसने वाले, हम इंडस के बच्चे हैं हम सारे, रिगार्डलेस आपका कोई भी मजहब हो, मेरे लिए वो इम्पोर्टेंट नहीं है।
बिल्कुल।
लेकिन मैंने उनके उनसे खड़े होकर एक बात कही, मैंने मैंने उन्हें कहा कि वाकई, और देखें इसमें यह भी बात ठीक है आरजू, मैं जब ट्वीट करता हूँ कई देख, दफा देखा है दूसरी तरफ से, मैं हमेशा बात करता हूं कि देखें अगर जर्मनी गुजारा कर सकता है दोबारा इकट्ठा होके, वियतनाम इकट्ठा होके गुजारा कर सकता है, यूएई और अगर इसराइल आप ट्रेड कर सकता है, तो हम उनके भी डिफरेंसेस मौजूद हैं और हमारे सिमिलरिटीज ज्यादा हैं, डिफरेंसेस कम हैं। चलें अगर फोकस एक मिनट के लिए कर भी लिया जाए डिफरेंसेस के ऊपर, तो उनकी फाउंडेशन बहुत पुरानी हो चुकी है। फाउंडेशन क्या है? फॉरेन इन्वेडर आके यहाँ पे जुल्म करते रहे इस्लाम के नाम पर, और जो आप बात कर रही हैं वही, इस पे उसमें कोई शक नहीं। देखिए ना, मंदिरों के बाबरी मस्जिद जो, जो थी उसका नाम बाबर पे था, तो देखा जाए तो वो इन लोगों ने आके जुल्म सितम किया है, आप उनको डिनाई नहीं कर सकते, और वहीं से नफरतें हैं। बल्कि pakistan के बनने की एक बड़ी वजह ही यही थी कि फॉरेन फॉरेन इन्वेडर्स ने आके यहाँ पे बहुत ज्यादा जुल्म किया था, और उसके बाद ये मुश्किल हो चुका था इन लोगों को इकट्ठा रहना, नफरत इतनी ज्यादा बढ़ चुकी थी, ये हकीकत है। लेकिन इसमें वक्त का तकाजा ये है कि नफरतों को कम किया जाए, नफरतों को कम किया। अगर आप बंटवारे को रोक नहीं सके तो आगे नफरतों को तो कम करें। मैं मैं देखें, आज मैं अगले दिन भी किसी से बात कर रहा था, मेरे लिए महात्मा गांधी आज भी मेरे हीरो हैं।
बिल्कुल।
वो किस तरह के बंटवारे के खिलाफ थे वो, और बंटवारा हो गया तो फिर रावलपिंडी आए, कश्मीर गए, कश्मीर से रावलपिंडी आए, वापसी पे लाहौर स्टेशन पे फिर स्पीच दी, और उनकी कमिटमेंट थी कि मैं जिंदा रहा तो मैं pakistan में रहूंगा।
तो आप अगर उन चीजों को नहीं रोक सके हो, उस वक्त नफरतों में आप इतने आगे जा जा चुके थे, क्या उसी जगह पे रहना है आपने नफरतों में? और उसमें से निकलेगा क्या? मुझे कन्विंस करें ना। मैं भी खुद नफरतों के कैंप में चला जाता हूँ वापस, मैं कोई शक नहीं, मैं खुद वहां था।
बिल्कुल।
कई लोग आज भी आपको पता होगा आरजू, कई यूट्यूबर मेरी पुरानी निकाल निकाल के चीजें करते हैं, बातें आगे पीछे। मैं खुद pakistan में पैदा हुआ हूं भाईजान, मैं वही निसाब पढ़ता आया हूं जहां हमें बता, सिखाया जाता है कि हमने लड़ना है, मरना है, हिंदू हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, टू नेशन थ्योरी सुबह शाम बताई जाती है। मैं वहीं से आया हूं। मैंने खुद अमेरिका आके देखा है जहां पे रिलीजियस टॉलरेंस सिखाई हिस्सा है हमारी सोसाइटी। pakistan के अंदर तो माइनॉरिटी है ही नहीं है, वहां हमें क्या पता है, वहां पे वहां पे हम किस तरह लड़ते हैं, हम शिया सुन्नी होके लड़ते हैं, वहां तो हम इस तरह लड़ते हैं, वहां पे तो हिंदू छोड़ा नहीं किसी ने, ना सिख छोड़ा है।
हुँ।
वो तो यहाँ आके देखा ना, मैंने यहाँ आके जसदीप को देखा कि जसदीप और मुझ में फर्क ही कोई नहीं है।
बिल्कुल। हुँ।
तीस साल से मैं मैं और जसदीप इकट्ठे हैं, तीस साल से, मुझ में उसमें कोई फर्क नहीं है। मैं उसके साथ गुरुद्वारे जाता हूँ, अभी मैं अबू धाबी गया, दो गुरुद्वारों में गया उसके साथ, बैठा वहां खाना खाया। मैं मंदिरों में जाता हूँ दोस्तों के साथ, उनके वेज, मैं सिनेगाग्स में जाता हूँ, चर्चों में जाता हूँ। ये यहाँ आके सीखा मैंने। हाँ, कई दोस्त हैं वो बार बार ये कहते हैं कि जो तुम गलत ख्वाब देख रहे हो, मैं वो ख्वाब देखना बंद नहीं करना चाहता। मुझे कन्विंस करें कि हाँ भाई हम नफरत करेंगे, इससे इस तरह तरक्की हो जाएगी। ये हम इतनी इतनी चार जंगें लड़ चुके हैं, चार मजीद जंगें लड़ेंगे, उससे देखें बहुत फायदा होगा।
बिल्कुल।
मुझे कन्विंस करें, खुशहाली आ जाएगी इस एरिया के अंदर, लोगों को मारेंगे, कत्लो गारत करेंगे तो एंजॉय करेंगे। या तो ये बताएं मुझे, मैं भी आपके साथ इस चीज में शामिल हो जाता हूँ, लेकिन मैं इस चीज पे बिलीव करना नहीं चाहता। मैं था वहां पे, मैं उसको छोड़ चुका हूँ। लेकिन उसमें मैंने उनसे कहा, खासकर वो जो डॉक्टर साहब थे, फिजिशियन थे लॉन्ग आइलैंड के अंदर ही, और मैं उन, मैंने उनसे कहा, और मैं बड़ा वो बोथ इन ऑलमोस्ट टीयर्स। फिर उसके बाद आरजू, मैं मैंने आपसे मैं आपने मेरी तस्वीर जरूर शेयर करनी है अपने इसी ब्लॉग के साथ, जो मैंने शर्ट पहनी थी, टी शर्ट पहन के गया था, जिसके ऊपर भारत और pakistan दोनों के झंडे थे। और मैं मेरे लिए दो कोई भी टीम जीतती मेरे लिए that was not important. लेकिन ये या, यहाँ जरूर कहूंगा, मैं आज थोड़ा सा ये शेयर करना चाहूंगा कि pakistan को इस दौर में जितनी मायूसियां हैं pakistan के अंदर इस वक्त, चाहे महंगाई हो, चाहे सियासी इंस्टेबिलिटी हो, उस कौम को कोई अच्छी खबर चाहिए थी, कोई अच्छी खबर। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कौन सी अच्छी खबर, कोई अच्छी खबर। लेकिन आ, मैं मैं ना Cricket को किसी स्पोर्ट्स पे इतना, मैं I am not a sports person, लेकिन दुख इस बात का हुआ कि तीन तीन सौ पाउंड के खिलाड़ी भेज दिए आपने खेलने के लिए। सिर्फ उसकी एबिलिटी ये है कि उसका बाप pakistan Cricket टीम में था आधे। और फिर उसके बाद मुझे दुख के साथ कहूंगा, आपके जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जो पीसीबी के, उनका क्या नाम है, उन्होंने बयान दिया है कि इसकी मेजर सर्जरी की जरूरत है नकवी साहब। फिर उन्होंने कहा कि मुझे पता था pakistan टीम को क्या इशू है, मैंने छोटी सर्जरी की थी, मुझे उम्मीद था शायद चल जाती। हजूर पहले ही बड़ी सर्जरी करके भेजते, इतना खर्चा करने की क्या जरूरत थी। फिर खबरें ये भी आरजू आ रही हैं कि इनके साथ इनकी पूरी पूरी फैमिलियां ट्रेवल कर रही है।
तो कल तो बहुत बुरी तरह से आ रहे हैं ये पहला जो
आरजू ये खेले ही नहीं ना, देखिए बात
ये 119 120 भी नहीं बना सके।
खेले नहीं है ना इस टीम को। मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज स्पोर्ट्स के ऊपर बैन लगा दें, अपनी पहले हालत ठीक कर लें, अपनी इकानमी ठीक कर लें। आपने इनको मिलिट्री एकेडमी में जाके इनकी एक्सरसाइज कराई आपने, लेकिन इनके दिमाग के हालात भी ठीक करते आप। बच्चे आप अफसरों के, मेरा ख्याल ये सारे सिफारिशी बच्चे हैं। वो एक तीन सौ पाउंड का बच्चा फिर रहा था, लोगों ने उसका बड़ा मजाक उड़ाया।
हम्म।
तीन सौ पाउंड का बच्चा, मुझे तरस आया उस पर। वो तो खुद चलने फिरने के काबिल नहीं है यार, उसको आपने भेज दिया मैदान के अंदर, लोग सीटियां मार रहे हैं, मोटू मोटू कह रहे हैं उसको, वो परेशान दिमाग
वो सुना है उन्होंने अपनी सोशल मीडिया से अपनी पिक्चर्स विक्चर्स हटा दी उन्होंने, उससे क्या फर्क पड़ेगा?
नहीं आरजू, वो बीमार हो जाएगा बच्चा, जितना उसके ऊपर जितना उसके ऊपर तनकीद की गई है।
ग्राउंड में क्या करेंगे?
मैंने कल देखा वो बच्चा, वो बेचारा चलने से बेजार है। फिर मैंने आज मैंने जब आज रिसर्च की है तो उसमें तो कई रिश्तेदार हैं, कहते कोई उसका दोस्त है जो जो कैप्टन है इस वक्त, कोई उसका दोस्त है, कोई फलां क्रिकेटर का रिश्तेदार है, फलां किसी अफसर का रिश्तेदार है।
नहीं भाई।
यार ये क्या ड्रामा है यार, बंद करो ये लोगों के साथ मजाक, नेशनल एम्बेरसमेंट बना ली अपने आप ने। और दूसरा मुझे एक और शक है, ऊपर से एक यहाँ पे हमारे वाशिंगटन डीसी के आईटी वाले भाईजान हैं, उन्होंने पांच छह सौ डॉलर लगा के ऊपर जहाज के ऊपर लगा दिया है रिलीज इमरान खान। मुझे लग रहा है काला जादू कर दिया उन्होंने।
हाँ, वो अजीब वहां पे रिलीज इमरान खान चल रहा है। सर ये पिक्चर आप कह रहे हैं ना, ये मैं आपकी पिक्चर शेयर करूंगी।
देख कई लोग कह रहे बिल्कुल आरजू, मुझे ये लग रहा है कि उन्होंने ऊपर से काला जादू किया है।
जी। और ये परमिशन भी मिल गई उनको, ये चलाने की परमिशन भी मिल गई अमेरिका में उनको।
देखिए ना, पहले भी तो हाँ, वो जहाज में जो मर्जी करते फिर वो क्या फर्क पड़ता है। वो उन्होंने कह दिया, देखिए लोगों को पॉपुलैरिटी का, वो हमारे वाशिंगटन डीसी एरिया के भाईजान हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, उन्होंने ऐलान भी कर दिया भाई मैंने ये पैसे लगाए हैं।
हम्म।
चले फिर जिस तरह
और इत, इत, इतना फालतू पैसा है कि उन्होंने इ- इस तरह के कामों में लगाया, किसी अच्छे काम में कर लेते।
नहीं, नहीं अच्छे काम आप हम कित, हम जो पाकिस्तानी बाशिंदे हैं, हम कितने अच्छे काम कर रहे हैं।
मतलब ये क्या काम हुआ भला?
हम कोई भी अच्छा काम कौन कर रहा है? पच्चीस करोड़ लोगों में कितने लोग हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं? कोई भी नहीं कर रहा, तो ये क्यों करेंगे? बल्कि कल तो मैंने कई दोस्त मुझे कह रहे थे भाई जिस तरह का कंट्री है उसी तरह की टीम होगी।
मतलब यहाँ
ये बिल्कुल अक्कासी करती है आपकी टीम आपके pakistan की, सारे सिफारिशी।
<laughs>
कभी तीन सौ तीन सौ पाउंड का बच्चा देखा आपने क्रिकेट खेलते, कोई भी स्पोर्ट्स खेलते?
वो 300 पाउंड का बच्चा है, मुझे तो खतरा है वो ज़हनी तौर पे बीमार हो जाएगा, उसको इतनी उसको उस पर हूटिंग की गई है।
बल्कि ये मैं पिक्चर भी दिखा रही हूँ सर आपकी। <laughs> और अच्छी मैं वही ढूंढ रही थी अभी आपसे बात के दौरान।
Thank you so much. <laughs> नहीं, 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 वो इस पे दो, मैं कल हमने बड़ा एंजॉय किया और आप सोच नहीं सकते कि कल इतने दोस्तों ने उस मैच के अंदर सेल्फीज ली हमारे साथ सिर्फ इस शर्ट की
बड़ा अच्छा लग रहा है, दोनों कंट्रीज के फ्लैग्स जो है वो बने हुए हैं, बहुत जबरदस्त लग रही है टी शर्ट।
इसमें कोई शक नहीं। देखें देखें मैं जो आरज़ू मेरे मैं समझता हूं कि नफरतों से कुछ भी हासिल नहीं है, कोशिश करनी चाहिए एक दूसरे के साथ गुजारा करने की, टॉलरेंस की, और जबकि हमारी सिमिलैरिटीज इतनी है, जबान है, जबान, जायके, लिबास, सोचें एक हैं, बस लेकिन कुछ लोग हैं जो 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 इससे इससे जिनके लिए नफरत फैलाना उनके लिए अच्छा कारोबार है, लेकिन मेरे ख्याल में we need to stay optimistic.
ऐसा नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन सर नेक्स्ट टाइम जब भी आप pakistan आएंगे मेरे लिए भी ऐसी टी शर्ट लेके आएंगे, तो मैं जब हिंदुस्तान pakistan साथ में खेलेगा तो मैं भी पहनूंगी। बहुत शुक्रिया कि आज आपने ज्वाइन किया। Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
तो आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और sajid tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके latest इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.